नमस्ते दोस्तों, Life is a Gift में आपका हार्दिक स्वागत है। संत सावता माली संत ज्ञानदेव के समय के एक प्रसिद्ध संत थे। उनका जन्म ईस्वी सन 1250 का है तथा उन्होंने ईस्वी सन बारह सौ पंचानवे में देह त्यागी। अरन भेड़ यह सावता माली का गांव है। सावता माली के दादाजी का नाम देवू माली था। वे पंढरपुर के वारकरी थे। उनके पिता पुरसोबा तथा धार्मिक वृत्ति के थे। पुरसोबा खेती के व्यवसाय के साथ ही भजन पूजन करते, पंढरपुर की वारी करते। कर्म करते रहना यही खरी ईश्वर सेवा है, ऐसी सीख सावता माली ने दी। वारकरी संप्रदाय ने एक ज्येष्ठ संत के रूप में उनकी कीर्ति है। वे विट्ठल के परम भक्त थे। वे कभी भी पंढरपुर नहीं गए। ऐसा कहा जाता है कि स्वयं विट्ठल ही उनसे मिलने उनके घर जाते थे। प्रत्यक्ष पांडुरंग ही उनसे मिलने आए। वे कर्ममार्गी संत थे। उन्होंने अध्यात्म तथा भक्ति, आत्मबोध तथा लोक संग्रह, कर्तव्य तथा सदाचार का हूबहू संबंध जोड़ा। उनका ऐसा विचार था कि ईश्वर को प्रसन्न करना हो तो जप तप की आवश्यकता नहीं तथा कहीं भी दूर तीर्थ यात्रा के लिए जाने की आवश्यकता नहीं। केवल अंतःकरण से ईश्वर का चिंतन करने तथा श्रद्धा हो तो ईश्वर प्रसन्न होते हैं एवं दर्शन देते हैं। सावता माली ने ईश्वर के नाम जाप पर अधिक बल दिया। ईश्वर प्राप्ति के लिए संन्यास लेने अथवा संग परित्याग करने की आवश्यकता नहीं है। प्रपंच करते समय भी ईश्वर प्राप्ति हो सकती है, ऐसा कहने वाले सावता महाराज जी ने अपने बाग में ही ईश्वर को देखा। सावता महाराज जी ने पांडुरंग को छुपाने के लिए खुरपी से अपनी छाती फाड़कर बाल मूर्ति ईश्वर को हृदय में छुपाकर उपरने से बांधकर भजन करते रहे। आगे संत ज्ञानेश्वर एवं नामदेव पांडुरंग को ढूंढते सावता महाराज जी के पास आए। तब उनकी प्रार्थना के कारण पांडुरंग सावतोबा की छाती से निकले। ज्ञानेश्वर एवं नामदेव पांडुरंग के दर्शन से धन्य हो गए। सावता महाराज कहते हैं, भक्ति में ही खरा सुख तथा आनंद है, वहीं विश्रांति है।